omshanti. चौबीस नवंबर के ईश्वर में आप सबका स्वागत है। कभी कभी जो निमित्त आत्माएँ हैं, जो कि सेंटर पर रहती हैं brahmakumaris के, जिनको कि परमपिता परमात्मा ने चूज़ किया हुआ है कि आप ये सेंटर संभालो या आप ये कार्य करो, आप यज्ञ को संभालो। और कभी कभी हमें ऐसा लगता है कि जो दीदी या बड़े वरिष्ठ भाई जी या बहनें बोल रही हैं, वो मुझे ठीक नहीं लगता है, हमारे पीछे पड़ जाती हैं, हमें करेक्ट करते रहते हैं। तो परमात्मा इसके लिए कहते हैं कि निमित्त आत्माओं के डायरेक्शन के महत्व को जान पापों से मुक्त होने वाले सेन्सीबुल भव, किससे मुक्त होने वाले? पापों से मुक्त। जो सेंसिबल बच्चे हैं वह कभी ये नहीं सोचते कि यह निमित्त आत्माएँ जो डायरेक्शन दे रही हैं शायद कोई के कहने से कह रही हैं। कभी कभी हमें जो हमें उनको डिसीजन देने पड़ते हैं, हमें वो कभी कभी पसंद ना आए हो सकता है, हमें लगता है कि कभी कभी हमें फोर्स कर रहे हैं या हमें हमारे पीछे पड़े हुए हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि ये मत सोचो कि किसी ने उनको कुछ कान में भर दिया है जिस कारण से आपके साथ में ऐसे बिहेव कर रहे हैं, आपको ऐसे गाइड कर रहे हैं, आपके साथ में कुछ बोल रहे हैं। निमित्त बनी हुई आत्माओं के प्रति कभी ये व्यर्थ संकल्प नहीं उठना चाहिए। मानो कोई ऐसा फैसला भी दे देते हैं निमित्त आत्माएँ जो आपको ठीक नहीं लगता, भैया क्या है ये, ऐसे तो नहीं करना चाहिए, ऐसे तो नहीं बोलना चाहिए, ऐसे करने से देखो क्या हो गया, लेकिन आप उसमें जिम्मेवार नहीं हो। अगर आपको कुछ कहने करने के लिए कहते हैं और आपको लगता है ये ठीक नहीं है, तो अगर आपने करा भी वो उससे कुछ गड़बड़ हुई तो परमात्मा कहते हैं आप जिम्मेवार नहीं हो, आपका पाप नहीं बनेगा, क्योंकि जिसने उन्हें निमित्त बनाया है वह बाप पाप को भी बदल लेगा। यह गुप्त रहस्य, गुप्त मशीनरी है। मशीनरी किसकी है? परमात्मा की मशीनरी है कि अगर निमित्त आत्मा के द्वारा कुछ गड़बड़ होती है, कुछ गलत होता है, तो परमात्मा युक्ति से द्वारा के द्वारा उस चीज़ को नेगेटिव को भी पॉजिटिव कर देते हैं और जो पाप बन गया है उसको भी वो पाप को मिटवा सकते हैं। लेकिन ये कब होता है? जबकि हम परमात्मा को फॉलो करते हैं और निमित्त आत्मा को क्वेश्चन नहीं करते हैं। तो ये सब कुछ सिखाया जाता है brahmakumaris इसमें। ये मशीनरी क्या है, इसके ऊपर किताबें लिखी हुई हैं, कर्मों के ऊपर किताबें लिखी हैं और पाप को भी परमात्मा कैसे मिटाते हैं इसके ऊपर भी किताबें लिखी हुई हैं brahmakumaris में। omshanti इसके साथ।